दो हजार इकीस की सबसे चर्चित शादी बनने जा रही बोलिवुड सेलेब्रेटिक केट्रीना केफ और विक्की कोशल की शादी को लेकर तैयारियां जोरो पर है और इस शाही शादी के बारे में नई नई खबरे भी निकल कर सामने आ रही है कोरोना काल के दर्मियान राजस्तान के सवाई मादूपूर में चोथ का बर्वाड़ा इस्तित शाही होटल फोर्ट सिक्स सेंसेज में होने वाली इस शाही शादी को लेकर यहां परशासनिक तैयारियां भी युद दिस्तर पर की जा रही है सवाई मादूपूर के डियेम ने इस शाही शादी को लेकर एक मीटिंग कायोजन भी किया जिसमें भीड को कंट्रोल करने, कानून विवस्ता बनाए रखने और कोरोना गाइडलाइन की पालना सुनिश्चित किये जाने सही सभी इस्तितियों का आकलन किया गया इस बारे में सवाई मादूपूर कलेक्टर राजेंदर किशन ने बताया कि शादी में आने वाले सभी गेस्ट के लिए डबल वेक्सिनेटेड होना और आर्टी पीसियार टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट होना जरूरी होगी जिन्होंने वेक्सिनेशन नहीं करवाया होगा उन्हें अलाव नहीं किया जाएगा पहले सी चेक करके प्रिविज देंगे जो मुझे बताया है उन्होंने चार दिन का बताया है साथ आठ नौ और दस चार दिन की इनकी विवस्ता है बता दे कि कुछ दिनों पहले केट्रीना केफ और विक्की कोशल अपनी सगाई की खबरों को लेकर भी काफी चर्चाओं में थे दोनों को लेकर ये कहा जा रहा था कि उन्होंने गुपचुप में सगाई कर ली है हाला कि एक तेश की मेनेजर और खुद विक्की कोशल के पिता ने इस खबर को महज अफवा करार दिया था इससे इतर दोनों की शादी को लेकर एक खबर यह भी है कि न्यू कबल बनने जा रहे दोनों सेलिबरेटी फोटोग्रापर्स और केमरों से बचने के लिए चार्टर हेलिकोप्टर से सिधा वेन्यू पर पहुंचेंगे जहां ये 9 दिसंबर को शादी के मंदन में बंद कर अपने जीवन का नया अध्याय शुरू करेंगे